और बाकी हम जब कलीसियाओं में आगे बढ़ते चले जाते हैं तो उसका time period इतना लंबा हो गया है कि उसके दूत का जो प्रथम स्टार्टिंग जो समय काल रहा है उसके अंदर उस दूत का नाम जो है वो नहीं दिया गया। प्रभु यीशु मसीह के मधुर नाम में आप सबको जय मसीह की। प्रभु आप सबको बहुतायत से आशीष दे, आमीन। हम बात कर रहे हैं प्रकाशित वाक्य की पुस्तक के विषय में। प्रकाशित वाक्य के इस श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। प्रकाशित वाक्य से हम देखेंगे आज सरदीस की कलीसिया का प्रथम भाग। प्रकाशित वाक्य 3 अध्याय 1 से 6 पद में जो है सरदीस की कलीसिया के बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा। आप पढ़ सकते हैं या आप इस समय निकाल के रख भी सकते हैं। पिछले संदेश में हमने सीखा था थुआतीरा के समय काल के लोगों के बारे में, और उसके अंतिम में हमने देखा था भोर का तारा देने का जो परमेश्वर ने वायदा करा है उसके बारे में हमने सीखा था। आज हम सीखेंगे सरदीस की कलीसिया के विषय में। सरदीस की कलीसिया का नाम और परिचय जो है वो हम लोग जो है पहले जान लेते हैं। नाम तो आपको पता ही चल गया कि हम सरदीस की कलीसिया के बारे में बातचीत कर रहे हैं। इसका जो थोड़ा सा परिचय है वो मैं आपको देना चाहूंगा कि कलीसिया का नाम जो है वह सरदीस है और ये लीडियन साम्राज्य की पुरानी राजधानी है। ये माउंट टमोलस की एक ढलान पर जो है स्थित था और हरमस की सहायक नदी पैक्टोलस द्वारा जो है दो तरफ से सुरक्षित था। ये यहाँ पर जो है पूरी तरह से ये जो था मजबूत और सुरक्षादायक जो इसकी दीवारें थी वो एक पहाड़ी की टहलटी पर जो थी वो खड़ी हुई थी। और इसका जो मैदान था बहुत बड़ा था। ये वो देश था जिसमें सबसे पहले जो था सिक्का या मुद्रा का आविष्कार किया गया था। देखिए कोई क्यों हम इन चीजों को थोड़ा सा जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जानना चाहिए कि आखिर वो फेमस क्यों है, किस कारण से वो फेमस है। देखिए थोड़ा बहुत तो उनके बारे में कुछ तो परिचय होना चाहिए कि क्यों फेमस है, किस लिए जरूरी है, इसका कारण क्या है, ये चीजें हैं। यहाँ पर जो है जो विश्व अर्थशास्त्र में बहुत महत्वपूर्ण था। देखिए किसी भी देश का जो होता है अर्थशास्त्र अगर अच्छा है तो वो देश जो होता है बहुत मजबूत होता है और बहुत महत्वपूर्ण होता है। और यही जो था सरदीस की कलीसिया जो थी या सरदीस जो शहर था, ये उसकी मजबूती का कारण यही था। और इस तरह से सरदीस जो है एशिया के रोमन प्रांत का हिस्सा जो था वो बन गया था 133 ईसा पूर्व में जो था, जब वो रोम के कब्जे में आ गया 133 ईसा पूर्व में रोम के कब्जे में आ गया। और इस तरीके से वो क्या था, सरदीस एशिया के रोमन प्रांत का एक हिस्सा बन गया। इसमें 17 था 17 ईस्वी में जो भूकंप आया था उसके द्वारा ये नष्ट हो गया था और बहुत चीजें जो थी इसकी तहस नहस हो गई थी, क्योंकि वो भूकंप जो था बहुत बड़ा था। लेकिन टिबेरियस की सहायता से इसका जो था पुनः निर्माण किया गया, एक नए तरीके से जो है इसको बनाया गया। और फर्स्ट शताब्दी के अंत से पहले इसमें पौलुस ने एक चर्च स्थापित किया था। जी हाँ, पौलुस के द्वारा जो था वो एक चर्च स्थापित किया गया था। जो हम सात कलीसियाओं के नाम जो पत्र पढ़ रहे हैं वो पौलुस के द्वारा जो है वो सात कलीसियाएं जो हैं तुर्की में स्थापित हैं, वहां किया गया था। यहाँ पर जो है कलीसिया के नाम का अर्थ क्या, यानी सरदिस के नाम का अर्थ क्या, ये जानना बहुत जरूरी है। देखिए, सरदिस का जो नाम है उसका जो अर्थ निकल कर आता है वो है आनंद का गीत। आनंद का गीत यानी वो आनंदित थे। अब क्यों आनंदित थे? जैसे जैसे हम सरदिस की कलीसिया के बारे में जानेंगे, सीखेंगे, हमें पता चलेगा कि आखिर सरदिस की कलीसिया का जो अर्थ है वो आनंद का गीत क्यों रखा गया, उसके महत्व को समझेंगे। और इसलिए आप इसके अंदर जो है बने रहिए। देखिए, सरदिस की जो अब हम समय काल की बात करेंगे। इसका जो तीसरा पॉइंट है सरदिस के का जो समय काल है या युग है उसके बारे में बात करेंगे। इसका जो समय काल शुरू होता है 1563 से लेकर 1798 एडी तक। जी हाँ, 1563 एडी से लेकर 1798 एडी तक होता है। ये जो समय काल रहा है इसमें बहुत से सुधारक जो हैं, धर्म सुधारक की बात कर रहा हूं, धर्म जो सुधारक हुए हैं बहुत से लोग हुए हैं इसमें, धर्म जो सुधारक हुए हैं और इनको जानना जो है बहुत ज्यादा जरूरी, क्योंकि कलीसिया के अंदर क्या थी, बहुत सी गड़बड़ियां थी, बहुत सी बातें थी जो आत्मिक उन्नति में जो है रोड़ा अटकाए हुए थी। तो उन बातों को निकाला गया, उन बातों को दूर किया गया और ये जो काम हुआ है ये इस समय काल में जो है वो किया गया है, बहुत से प्रभु के सेवकों के द्वारा किया गया है। देखिए, यहाँ पर बहुत से लोगों में एक कंफ्यूजन पैदा होता है। मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूं कि जब धर्म सुधार की बात करते हैं तो लोग सिर्फ कहां तक 1563 से लेकर 1798 एडी तक जो है या ईस्वी तक जो है वो लोग मानते हैं, परंतु ऐसा नहीं है। धर्म सुधारक कार्य जो है इसके दो भाग हुए हैं। प्रथम भाग हमने देखा था कि जब हमने थुआथीरा की कलीसिया के बारे में पढ़ा था, जो प्रथम सुधार कार्य किया गया था ये थुआथीरा कलीसिया के समय काल से आरंभ हुआ था, 800 एडी से आरंभ होता है। क्योंकि 313 एडी में मसीह लोगों को धार्मिक स्वतंत्रता जो थी कॉन्स्टेंस फर्स्ट के द्वारा जो थी वो प्राप्त हुई थी। ये बड़े ध्यान देने की बात है। 7 मार्च 321 एडी में जो था संडे लॉ पारित किया गया था तथा 390 एडी में आधिकारिक रूप से धर्म बनाया गया था। ये सब कार्य रोम के द्वारा हुए और बहुत सी गलत शिक्षाएं भी मसीह समाज में आ गई, जिसका सुधार कार्य जो है, प्रथम सुधार कार्य जो हुआ है वो 800 या 1015 एडी में जो है फोंतिस के द्वारा आरंभ हुआ था। यही प्रथम सुधारक कार्य का समय काल जो है वो कहलाया गया। परंतु सरदीस की कलीसिया में जब हम आते हैं तो ये दूसरा जो है सुधारक कार्य जो है वो पूरा किया गया है 1563 से लेकर 1798 तक, और इसको जो है हम दूसरा सुधारक कार्य जो है वो हम इसको मानते हैं। जी हाँ, जो परमेश्वर का वचन कहता है, और इन चीजों को समझना जो है हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। कलीसिया, अब हम बात करेंगे कलीसिया के दूत की बात करेंगे। जी हाँ, कलीसिया के दूत के विषय में थोड़ा सा हम जान ले कि क्या है। और हम पहले भी देखिए हम बता चुके हैं कि बाइबल में जिस दूत से प्रभु बात कर रहा है, जिस दूत के बारे में वर्णन कर रहा है, जिस दूत के बारे में प्रभु बता रहा है या सिखा रहा है, उस दूत का नाम जो है इतिहास में या बाइबल के अंदर कहीं मेंशन नहीं किया गया है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं, जी हाँ, इफिसुस की कलीसिया को छोड़कर बाकी हम जब कलीसियाओं में आगे बढ़ते चले जाते हैं तो उसका time period इतना लंबा हो गया है कि उसके दूत का जो प्रथम स्टार्टिंग जो समय काल रहा है उसके अंदर उस दूत का नाम जो है वो नहीं दिया गया। मगर इसके बीच में जो सुधारक कार्य हुआ है, जो जिन्होंने के द्वारा सुधार कार्य किया गया है या जिनका नाम फेमस हो गया है या जिनका नाम जो है वो उजागर हो गया है, उनकी चर्चा जो है मैं आपसे करता हूं ताकि आप इस चीज को जान लें कि हाँ, उस समय जो है, उस समय काल में जो है और किसने क्या सुधार कार्य किया हुआ है। जी हाँ, यहां पर मैं दो के नाम आपको बताना चाहूंगा। पहला है बैप्टिस्ट चर्च के जो रहे हैं जॉन स्मिथ। जी हाँ, बैप्टिस्ट चर्च के ये 1600 एडी में रहे हैं और इन्होंने बहुत सा सुधार कार्य जो किया है। और दूसरे नंबर पे आते हैं मेथोडिस्ट चर्च के जॉन वेस्ली। जी हाँ, जॉन वेस्ली 1739 एडी में ये हुए और ये दो जो है उस समय के बहुत बड़े धर्म सुधारक थे और इन्होंने धर्म का जो है, धर्म के अंदर जो भी गलतियां थी, कलीसिया के अंदर जो कमियां थी, जो चीजें थी, उनको दूर करके जो है उसका सुधार कार्य पूरा किया है। तो आपने ये देखा कि हमने किस तरीके से इस सरदीस की कलीसिया की स्टार्टिंग का शुरू किया है। देखिए पॉइंट क्या है, मैं आपको पहले फिर से एक बार पॉइंट बता देना चाहता हूं कि कलीसिया का परिचय, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, कलीसिया के नाम का अर्थ। तीसरा, सरदीस का समय काल या युग। और चौथा पॉइंट था कलीसिया के दूत का नाम। क्या इस चीज को हमने जान लिया। अब हम कलीसिया के अंदर गहराई में जाएंगे और उसकी गहराई को जानेंगे कि प्रभु जो है अब कलीसिया से के दूत से क्या क्या बातें कहता है, उस समय के लोगों के लिए क्या बातें, उस समय के लोगों के लिए क्या रिवार्ड है, क्या चीजें हैं, इसको हम सीखते रहेंगे। आप देखते रहिए इस वीडियो को। प्रभु आप सबको आशीष दे। आमीन।